हमने पिछले लिक्चर में गेलीलियन ट्रांसफरमेशन इक्वेशन्स की बात की थी जिसमें हमने दो फ्रेम्स लिये थे, दोनों इनर्शियल फ्रेम्स एक को हमने S फ्रेम कहा था, एक को S प्राइम फ्रेम कहा था तो एक frame S और दूसरा S प्राइम और S के अपेक्षा S प्राइम ये वी वेग से जो common X-axis है इसका X-axis इसका X-axis दोनों एक ही लाइन पर है ये slide कर रहा है या ये slide कर रहा है इस पर जैसा भी कहें तो इसको हम लोग inertial दोनों inertial frames है और अगर कोई event है जैसे कोई particle इस समय पर यहाँ है तो ये हमारे लिए एक event है तो उसको अगर हम लोग इस frame से describe करते हैं तो कहा location बताने के लिए हम उसका X, Y, Z बताते हैं और कब ये बताने के लिए हम उसका time बताते हैं T बराबर 0 हम उस समय को कहेंगे जिस समय ये origin और ये origin दोनों एक ही जबबर हैं यानि ये जब चलता हुआ इसको cross करता है ठीक उस समय उसको हम लोग कहेंगे T बराबर 0 और इसी इवेंट को अगर हम यहां से describe करें कहां तो हमें बताना पढ़ेगा X, Y, Z प्राइम और कब तो हमें बताना पढ़ेगा time T प्राइम सेम इवेंट ये particle इस समय इस pole के उपर है या इस point पर है तो किस point पर है बताने के लिए ये बताओ अगर आप S frame से use कर रहे हो ये बताओ अगर आप S prime frame से काम कर रहे हो इसी तरह कब वहाँ पर है तो इस frame को use कर रहे हैं तो T बताओ इस frame को use कर रहे हैं तो T प्राइम बताओ तो हम low velocities में जब काम करते हैं तब ऐसी हालत में बहुत simple relation होता है इनके इनके बीच में जो हम लोगों ने पिछले lecture में किया था X prime बराबर X minus VT Y prime बराबर Y Z prime बराबर Z और T prime बराबर T इसको हम लोग कहते हैं Galilean Transformation Equation और अगर हम velocity की बात करें महा लिजे कोई particle चल रहा है और हम यह जो बता रहे हैं कि particle किस समय पे कहाँ है और जब समय बदल रहा है तो उसका location भी बदल रहा है तो उसकी velocity वह velocity हम लोग कैसे लिखते हैं अगर हम S फ्रेम का इस्तिमाल कर रहे हैं तो हम velocity लिखेंगे VX X Component of Velocity Velocity का X अक्ष की तरफ घटक यह हम लिखेंगे DXDT ऐसा क्या मतलब है इसका अगर यह particle यहाँ है और इसका कुछ XYZ है इस समय पे और थोड़ी दिर बात क्या हुआ यह particle कहीं और चला गया यहाँ चला गया तो हम उसका और इस समय इसका कुछ बढ़ बदल गया इस समय इसका कुछ बदल गया है coordinate X की जग़ X प्लस DX हो गया Y की जग़ Y प्लस DY हो गया Z की जग़ Z प्लस DZ हो गया कब यह T समय पे यहाँ था और यह T प्लस ΔT या DT इस समय पे तो particle चल रहा है इस फ्रेम से देखने पे particle चल रहा है पहले यह X, Y, Z पे था T समय पे और T प्लस DT समय पे यह यहाँ पहुँच गया तो X दिशा में जो velocity है उसको हम कहेंगे कि X में कितना परिवर्तन हुआ DX कितनी देर में परिवर्तन हुआ DT देर में तो DX by DT को हम लोग VX लिखेंगे DX DT ऐसा इसको पढ़ते है इसी तरीके से VY velocity का Y DY DT और Z axis के तरफ घटक DZ DT अब अगर आप इनका इसी तरह से अगर हम S' फ्रेम में काम करें इसी प्रेम को देखें S' फ्रेम से तो T' समय पे उसका ये लोकेशन है T' प्लस DT' समय पे लोकेशन उसकी बदल जाएगे और फिर इसी तरीके से हम एक्वेशन से उसके लिए भी लिख सकते है VX' याने DX' DT' एक ही परिवार्षा चल रही है VY' याने DY' प्राइम DT' और VZ' याने DZ' प्राइम DT' अब आप इसको इस्तेमाल केजिए इस X' के लिए आप इसको इस्तेमाल केजिए तो देखें क्या बनता है इसको हम लोग लिख सकते हैं DDT' X' के जगर X' माइनस VT लिख सकते हैं और चुकर T' बराबर T है तो DT' बराबर DT है तो इसलिए इसको हम लिख सकते है DDT X' माइनस VT और इसको फिर और आगे बढ़ा सकते हैं यह हो जाएगा DXDT और माइनस V DT DT V तो constant है यह कौन सा V है यह यह S' जिस velocity से S की अपेक्षा चल रहा है वो अलब V है particle की जो velocity है उसके यह घटक है और frame की जो velocity है इसकी अपेक्षा वो V है तो यह तो fixed है यह सामय के साथ नहीं बदल रही तो आप इसको अलग से बाहर लिख सकते हो DT DT एक अरथात अरथात VX माइनस V VX प्राइम बराबर VX माइनस V आप velocity के Y घटक को देखे जो particle का वेग है उसका Y X के तरफ जो घटक है उसको देखे primed frame में अगर काम कर रहे है S prime में काम कर रहे है तो यह इतना है और यहां से फिर आजए Y prime बराबर Y है तो D Y prime बराबर D Y है इसलिए इसको लिख सकते हैं D Y और D T prime बराबर D T है और D Y D T आप S से देखें या S prime से देखें जो दोनों Y coordinates है वो बराबर है हर समय इसलिए Y direction में अगर कोई velocity है तो वो भी बराबर है इसलिए प्रकार से आप V Z prime को देखें D Z prime है Z prime बराबर Z है D Z prime बराबर D Z है इसलिए D Z है और यह D T है और यह V Z है तो यह समभी करण बने तो इसलिए प्रकार एक जगह में कठा कर दूँ तो V X prime बराबर V X minus V V Y prime बराबर V और V Z prime बराबर यह V Y और यह V Z यह velocity के लिए transformation equation हो गए यह वाले position के लिए transformation equation थे इसमें position का पता चल रहा था यहाँ velocity का पता चल रहा है S frame में जो velocity के components है और S prime frame में जो velocity के components है उनमें यह relation है तो इसको कहेंगे हम velocity transformation equations वेग के रूप अन्तरन के यह समी कर रहे है और अगर आप तुरन की बात करें acceleration की बात करें तो जैसे position के बदलने की दर velocity कहलाती है वैसे ही velocity के बदलने की दर है वो acceleration कहलाती है तो अगर हम acceleration यहाँ से लिखें यहाँ से लिखें तो हम लिख सकते है AX प्राइम AX प्राइम का क्या मतलब इसके बदलने की दर अर्थात D VX प्राइम DT प्राइम और VX प्राइम यह है VX माइनस V और DT प्राइम और DT एक ही है तो आपको DT करना है इसका और माइनस इसका यह तो constant है इसके वेग में इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है यह V उतना ही रह रहा है टाइम बदलने के साथ तो इसके परिवर्तन की दर तो शुन्य है तो जब आप यह differentiate करेंगे D DT प्राइम करेंगे इसका तो क्या बनेगा देखिए पहले हम इसको लिख लें यह बराबर है नीचे हम DT लिख देते हैं पूरा DT प्राइम बराबर DT है और यह जो VX प्राइम है वो है VX माइनस V अर्थात DVX DT यह चुक्के इसके बदलने की दर्शुन नहीं है इसलिए DVDT 0 है और यह है AX अर्थात AX प्राइम बराबर AX है इसी तरीके से आप यहां से लिखे AY प्राइम लिखे AY प्राइम बराबर क्या DV प्राइम Y DT प्राइम यह इतना और यह VY प्राइम तो VY के बराबर ही है इसलिए आप लिखेंगे इसको DVY और यहां DT DT प्राइम और DT बराबर है तो यह हो जाएगा हमें AY इसी तरीके से आप यहां भी कर सकते हैं AZ प्राइम को और AZ प्राइम बराबर होगा AZ तो आप ध्यान से देखिए त्वरन का X दिशा में घटक किस फ्रेम से S प्राइम फ्रेम से यह यहां लिखा हुआ है और यहां क्या लिखा है यह बराबर किस के यह बराबर इस के है त्वरन का X दिशा में घटक किस फ्रेम में तो एस फ्रेम में जतना घटक है उतना ही अस प्राइम फ्रेम में भी घटक है एक्स घटक बराबर है वाई घटक भी देखिए ये त्वरन का वाई दिशा में घटक कहां से एस प्राइम से और ये है त्वरन का Y दिशा में घटक कहां से? S से, तो S प्राइम से जो घटक है वही S से भी घटक है और वो भी बराबर है और Z घटक भी दोनों फ्रेम में बराबर है अर्थात जितना acceleration particle का S फ्रेम में है ठीक उतना ही acceleration particle का S प्राइम फ्रेम में भी है तो किसी particle का त्वरन सभी inertial frames में बराबर रहता है ये एक महत्वपुन प्रणाम है किसी कण का त्वरन सभी जड़त्वी यानि इनर्शियल निर्देश तंत्रों में बराबर होता है जितना S फ्रेम में त्वरन है उतना ही S प्राइम फ्रेम में भी त्वरन है velocity के लिए vague के लिए ये बात नहीं है vague के लिए देखिए y घटक और z घटक ये तो दोनों बराबर है लेकिन जो x घटक है वो अलग है इसी तरह से जो position है वो भी y और z के positions तो बराबर दिख रहे है लेकिन x का जो position है वो S फ्रेम में अलग है S प्राइम फ्रेम में अलग है लेकिन त्वरन acceleration ये जतना S में है उतना ही S प्राइम में है ये एक महतोपरण प्रणाम है जिसको हम इस प्रकार से दिखा सकते हैं इस प्रकार से सिद्ध कर सकते हैं लेकिन हमने कहां से शुरुआत की हमने Galilion transformation equation से शुरुआत की इसलिए ये प्रणाम ये प्रणाम कब सही है ये प्रणाम Galilion रुपांतरन ये ट्रांस्फर्मेशन ये प्रणाम जो हमने निकाला है वो इसके लिए निकाला है और ये Galilion transformation equations कब सही होते है जब हमारी velocities जो हैं वो कम होती है तब ये Galilion transformations काम करते हैं यानि सही होते हैं उसमें जो भी कुछ अशुधिया हैं वो इतनी कम हैं कि हमें उसके कोई परवानी होती है हम कहते हैं कि Galilion transformation equations are okay बहुत सारी चीज़े जो हमारे आसपास हम देखते हैं वो Newton के नियम से गवर्ण होती है Newton के दूसरे नियम से हम इनर्शल फ्रेंज में काम कर रहे है तो Newton का पहला नियम तो सही है जो दूसरा नियम है force बराबर mass into acceleration उससे बहुत सारी चीज़े गवर्ण होती है जतनी चीज़ हम चलती हुई देखते है वो चाहे हमारा कुछ छोड़ दें वो गिर जाए नीचे जमीन की तरफ यहां दो चीज़ों में टकर हो जाती है तो उसके बाद उनकी दिशाएं बदल जाती है यहां हम cycle के उपर पैडल के उपर बल लगाते है और उसके कारण से चकक गुमता है और cycle आगे बढ़ती है यह भिन्न प्रकार की जो चीज़े हम देखते है वो सब F बराबर MA यहां से वो कंट्रोल होती है और इस F बराबर MA को अगर हम देखें यह जो equation है या सूत रहे या नियम है उसको अगर हम देखें हम इसको लिखें बल परिणामी बल बराबर धरव्यमान और गुना त्वरण यह है वो रूल यह है वो नियम जिससे की बहुत तरह के जो motion हम देखते हैं वो इससे गवर्ण होते हैं इससे control होते हैं इसके अनुसार होते है अब यह बल कैसे आता है बल पैदा कैसे होता है बल पैदा होता है जब दो वस्तुवें एक दूसरे से इंटराक्ट करती है सूरज है धरती है तो दो चीजे है तो जो सूरज है वो धरती पर बल लगाता है धरती है वो सूरज पर बल लगाती है इसी प्रकार से स्प्रिंग है और अगर स्प्रिंग को दबा रखा है हमने, तो हम स्प्रिंग पे बल लगा रखे हैं, और स्प्रिंग ने मेरे उपर बल लगा रखा है, तो जब वस्तुमें एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती हैं, तब बल लगता है, या आवेश है, एक आवेशित धन आवेश है, एक चुम्बक के पोल्स है दुरुब है तो वस्तवे एक दूसरे पर बल लगाती है और वो बल निर्भर करता है कि उन दोनों की पिछ की दूरी कितनी है और उसके रचना कैसी है इन चीजों पर बल निर्भर करता है तो जब हम गेलिलियन ट्रांसफर्मेशन्स में से देखते है यानि कम विलोसिटी वाली चीजों को देखते है तो अगर हम एस फ्रेम में रहें या हम एस प्राइम फ्रेम में रहें हमारे दो वस्तवें अगर है तो उनका जो आकार है उनका जो शेप है उनकी जो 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 मेटरी है वो एक सी रहने वाली है गोल है तो गोल है या उस फ्रेम में रहें, तो जोमेटरी एक जैसी है, और दोनों के बीच की दूरी एक जैसी है, तो जो बल लग रहा है, वो बल भी उतना ही होगा, एक जैसा होगा, तो यानि आप S फ्रेम में रहो या S प्राइम फ्रेम में रहो, बल उतना ही है, किसी वस्तु पर लगता हु शलिवा बल जतना यहां है उतना ही उतना ही आप से भी देखोगे तो भी आपको उतना ही बल मिलेगा तो अगर स फ्रेम से हमने देखा आपसे मेो आपसे सिंवेखगे हिए में लिखा ग्राइज भू घो और सब दो सबाइम सो करेवए उपिर से पैजा है ओं दोologies बराबर होंगे फिर दवे मान है मास है पार्टिकल का तो पार्टिकल का मास भी आप इस फ्रेम में रहो या उस फ्रेम में रहो मास तो उतना ही है और इस कारण से जो मास लिखेंगे हम वो भी उतना ही लिखेंगे M' बरावर M लिखेंगे और तुरन हमने अभी पूरा गनित करके देख लिया कि आप S' में रहो S' फ्रेम में रहो या S' में रहो तुरन उतना ही रहता है सभी inertial frames में किसी कण का तुरन बरावर होता है तो इसलिए जो यहां पर तुरन है वो भी इस तुरन के बरावर है तो अगर F बरावर M A है मास और acceleration को गुना करके F बनता है तो यहां भी आप देखें F' is equal to M' A' यहां भी वही बात हो गई F की जगह में F' लिख सकते है दोनों बरावर है M की जगह में M' लिख सकते है दोनों बरावर है A की जगह A' लिख सकते है दोनों बरावर है और यहां भी वही बात हो गई बल बरावर द्रव्यमान गुना त्वरन इसको हम लोग कहते है कि यह जो Newton का नियम है Newton का गती नियम है दूसरा गती नियम सभी जड़स्त्वी तंत्रों में निर्देश तंत्रों में फ्रेम्स में एक जैसा रहता है इसको हम कहते है इन वेरियंट जो Newton का गती नियम है वो फ्रेम्स बदलने से उसका स्वरूप नहीं बदलता है उसका समीकरन नहीं बदलता है वो इन वेरियंट है Newton's law of motion is invariant अंडर Galilean transformation ये सारी बाते जो हम कर रहे है वो Galilean transformation के तहत कर रहे है तो ये सारी बात जो लिखी गई है वो कब सही हम बताएंगे ये सब Galilean transformation Galilean रूपान तरन के अनुसार Galilean रूपान तरन के अनुसार Newton का गतिनियम सभी जड़े त्वी तंतरों में एक जैसा रहता है यहाँ भी force पराबर mass into acceleration है यहाँ भी force पराबर mass into acceleration है और चुकि बहुत तरह के जो हमारे events डेली लाइफ के है वो Newton's law से govern होते है और Newton's law S में भी वही है और S prime में भी वही है तो जो परणाम हमें S में मिलने चाहिए वही परणाम हमें S prime में भी मिलने चाहिए अर्थाथ अगर मैं इस कमरे में हूँ और इस कमरे में मैं अपने दोनों पैरों पर ऐसा खड़ा हो सकता हूँ ठीक प्रकार से तो अगर मैं किसी दूसरे फ्रेम में रहूँ जो इस कमरे की अपैक्षा एक समान वेग से एक दिशा में चल रहा हो यानि वो भी इनर्शियल फ्रेम है लेकिन इसकी अपैक्षा चल रहा है वहाँ भी मैं ऐसे ही इत्मिनान से खड़ा हो सकता हूँ अगर यहाँ मैं बिना चलकाए हुए प्याले से चाई पी सकता हूँ तो उस फ्रेम में भी मैं बिना चलकाए हुए प्याले से चाई पी सकता हूँ यहाँ पर अगर मैं खड़ा हो करके और यहाँ से गिराओं और वो ठीक मेरे पैर के उपर हो गिराने पे मेरे पैर को ही हिट करेगा, तो उस चलते हुए frame में भी एक समान वेक से चलते हुए frame में भी अगर मैं उसी प्रकार से खड़ा हो करके वैसे ही गिराओं तो वो वस्तु वैसे ही मेरे पैर को जाकर के टकर मारेगी अगर मैं badminton खेलना जुरू कर दूँ तो भले ही मेरा कोट जमीन पर हो या उस एक समान वेक से चलते हुए किसी जहाज पर हो वो बैडमिंटन हमारा वैसा ही खेला जाएगा मेरी स्किल्स वैसे ही काम आएंगी तो किसी भी एक्सपरिमेंट को करके आप यह नहीं बता सकते हो कि कौन चल रहा था और कौन स्थिर था आप एस फ्रेम में हो कि एस प्राइम फ्रेम में हो एक ही फ्रेम में अगर मैं रह करके सारे एक्सपरिमेंट करू तो एस में करूंगा तो भी वही परिणाम मिलेंगे एस प्राइम में रहूंगा तो भी वही परिणाम मिलेंगे इसको कहते हैं प्रिंसेपल ओफ इसी को कहते हैं आप एक शिक्ता का सिधधान्त यायनि क्या हैं सिधधान्त कि सारे experiment जो भी experiments आप कर रहे हो एक frame में जो परणाम दे रहे हैं वही experiment अगर आप दूसरे frame में दोहराओ दूसरे initial frame में तो वही वही परणाम फिर आपको मिलेंगे यानि जो लॉज हैं जो प्रकृति के नियम हैं वो नियम सभी फ्रेम्स में एक समान है और इसलिए सभी प्रणाम एक समान आते हैं इसको कहते हैं आप एक शिक्रता का सिध्धान्त या प्रिंसेपल अफ रिलेटिविटी है जो अबते हैं आते हैं इसलिए समान आते हैं आते हैं इसलिए आते हैं इसलिए करो आ दो जब तक आप जरत्वी फ्रेम में है जब चाहे वो एस में हो, एक फ्रेम लें और उसकी अपएक्षा चलता हुआ एक समानविक से चलता हुआ दूसरा फ्रेम लें वो चाहे जितना भी तेजी से चल रहा हो जो प्रकृति के नियम है वो सभी जड़त्वी प्रेमों में एक रूप के होते हैं इसको कहते है प्रिंसिपल अफ रिलेटिविटी और इसके लिए ज़रूरी है कि जो नियम है जो समी करण है रूल्स है लॉज है वो ट्रांसफॉर् ने देखा कि अगर गेलिलियन ट्रांसफॉर्मेशन के हम बात करें तो न्यूटन का नियम जो है वो इन्वेरियंट है और उस पर आधारित जितने भी प्रणाम होंगे उनके लिए यह रिलेटिविटी की बात सही निकलेगी लेकिन न्यूटन के नियम ही तो सारी प्रकृत को बताने ही सकते और भी प्रकार के नियम है खास करके अगर आप आवेश की बात करें दो आवेश एक दूसरे पर कैसा बल लगाते हैं एक आवेश चल रहा हो तो क्या होता है तो विद्धुतिक शेत्र पैदा होता है और चुम्ब की एक शेत्र पैदा होता है उनके जो transformation में invariant नहीं है और इसलिए समस्य आ जाती है कि जब हम mechanics की बात करें Newton के नियमों की बात करें तब तो principle of relativity ठीक लेकिन अगर हम आवेश की बात करें चार्ट की बात करें magnetism की बात करें तब principle of relativity ठीक नहीं क्योंकि उसके जो rules हैं जिसको Maxwell की नियम कहा जाता है वो Galilean transformation में invariant नहीं होते हैं हम इसकी चर्चा अगले class में करेंगे